क्या अफ्रीका दो हिस्सों में टूट जाएगा? रिसेंटली साइंटिस्ट ने अफ्रीका के नीचे जो टेक्टोनिक प्लेट्स हैं, उनकी कुछ इमेजेस शेयर की हैं। इन इमेजेस में बहुत बड़ी बड़ी दरार विजिबल हैं। आपकी ब्रेकअप की दीवार से भी काफी बड़ी दरारें। तो ये कॉन्टिनेंट टूटकर जाएगा कहाँ? पहली बात तो ये कि इस प्रक्रिया को पूरी होने में अभी लाखों साल लगेंगे और धीरे धीरे बीच में एक ओशियन क्रिएट हो जाएगा। और ये कोई नई बात नहीं है, ऐसा किस्सा इंडिया के साथ एक बार पहले भी हो चुका है। पहले हिंदी चीनी भाई भाई नहीं थे, बीच में था टेथिस सी, लेकिन हमारा इंडिया सात समंदर पार करके जाकर चिपक गया चाइना से। टेथिस सी तो खत्म हो गया, लेकिन इस प्यार से डेवलप हुए द ग्रेट हिमालयाज। हमारे अर्थ की ज्योग्राफी में ऐसे ब्रेकअप और पैचअप होते रहते हैं, ये कोई नई बात नहीं है। और इससे हमें एक बहुत इंपॉर्टेंट बात सीखने को मिलती है कि nothing is permanent in life.